आज की एक न्यूज़ निकल कर आ रही है, जिसमें भारत सरकार की तरफ से कुछ अमेंडमेंट किया गया है भारतीय सेना के बारे में, जो अग्निवीरों के बारे में भर्ती होने वाली है, उसके बारे में। Tour of duty सिस्टम, भारतीय सेना में भर्ती योजना को लेकर बड़ा बदलाव किया गया है। इन सैनिकों को स्थायी सैनिकों की तरह ही अवार्ड और मेडल मिलेंगे, लेकिन पेंशन नहीं मिलेगी। भारतीय सेना की तीनों शाखाओं, थल सेना, नौसेना और वायुसेना में युवाओं की बड़ी संख्या में भर्ती के लिए नई स्कीम लॉन्च की गई है। इस स्कीम के तहत नौजवानों को सिर्फ चार साल के लिए डिफेंस फोर्स में सेवा देनी होगी। सरकार ने यह कदम तनख्वाह और पेंशन का बजट कम करने के लिए उठाया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ तीनों सेनाध्यक्षों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस योजना का ऐलान किया है। पहली भर्ती रैली नब्बे दिनों में होगी। डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स ने इस agnipath रिक्रूटमेंट स्कीम को पहले tour of duty नाम दिया था। इस स्कीम के तहत शॉर्ट टर्म के लिए ज़्यादा सैनिकों की भर्ती की जाएगी। विभाग ही इसको लागू भी करेगा। सरकार ने अपने खर्चों में कटौती के लिए और डिफेंस फोर्स में युवाओं की संख्या बढ़ाने के लिए इस स्कीम को पेश किया है। agnipath के तहत हर साल करीब पैंतालीस हजार युवाओं को सेना में शामिल किया जाएगा। ये युवा साढ़े सत्रह से इक्कीस साल की उम्र के बीच होंगे। इन्हें चार साल के लिए सेना में सेवा देने का मौका मिलेगा। इन चार सालों में से छः महीने सैनिकों को बेसिक ट्रेनिंग दी जाएगी। सैनिकों को तीस हजार से चालीस हजार सैलरी और अन्य फायदे दिए जाएंगे। वे तीनों सेनाओं के स्थायी सैनिकों की तरह ही अवार्ड, मेडल और इंश्योरेंस कवर पाने के हकदार भी रहेंगे। इंश्योरेंस कवर चौवालीस लाख फोर्टी फोर लाख रुपए का होगा। चार साल पूरे होने के बाद सिर्फ 25 परसेंट अग्निवीरों को स्थायी कैडर में भर्ती किया जाएगा। जो सैनिक चार साल के बाद भी सेना में काम करने चाहेंगे, उन्हें मेरिट और मेडिकल फिटनेस के आधार पर मौका मिलेगा। जो सैनिक स्थायी कैडर के लिए चुने जाएंगे, उन्हें पंद्रह साल का कार्यकाल पूरा करना पड़ेगा। शुरुआती चार साल कॉन्ट्रैक्ट के तहत रहेंगे, इसलिए इसकी पेंशन नहीं मिलेगी। जो पचहत्तर परसेंट agniveer इस स्कीम से बाहर हो जाएंगे, उन्हें सेवानिधि पैकेज दिया जाएगा। यह 11 से 12 लाख रुपए का पैकेज आंशिक तौर पर अग्निवीरों के ही मंथली कंट्रीब्यूशन से फंड किया जाएगा। इसके अलावा उनको मिले स्किल सर्टिफिकेट और बैंक लोन के जरिए उन्हें दूसरा कैरियर शुरू करने में मदद की जाएगी। ऐसी ही न्यूज़ पाने के लिए जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।